Hello and welcome friends, आइए समझते हैं एरे क्या है। देखिए एरे के बारे में मैं पहले भी बता चुका हूं। यहाँ पर Python की बात करते हैं तो ये एक यहाँ से हम नई फाइल ओपन कर लेते हैं, तो ये नई फाइल हमारे सामने आ गई है। अब यहाँ पर हमको एरे समझना है, ठीक है। तो एक कुछ इस तरह से समझिए कि एक हम कार नाम से एक वेरिएबल बना लेते हैं और इस कार के अंदर जैसे मान लीजिए अब अलग अलग तरह की कार है, यहाँ पर मैं मारुति कार कर देता हूं, ठीक है, कॉमा देता हूं। फिर यहां पर मैं होंडा की कार कर देता हूं, होंडा कार, ठीक है। तो ये होंडा कर दिया हमने, फिर कॉमा देंगे। फिर यहां पर क्या करेंगे, एक और कार कर देते हैं, जैसे महिंद्रा की कार आएगी कोई, तो ये महिंद्रा कर देता हूं। फिर यहां पर कॉमा देता हूं, फिर यहां पर एक और कार कर देता हूं, इंडिका, इंडिका, ये कर दिया हमने। तो कुछ इस तरह से कुछ कार्स के नाम हमने लिख दिए हैं, ये हमने लिस्ट बनाई है, ठीक है। अब यहां पर अगर प्रिंट करवाएंगे आप इसको तो कैसे ये प्रिंट होगा, देंगे प्रिंट इस तरीके से, और चूंकि ये Python है तो यहां पर सिर्फ प्रिंट ही लिखेंगे और कार को प्रिंट करवाएंगे। तो ये कार सिंपली आप लिख दीजिए और अब इस फाइल को सेव कर लीजिए, ठीक है। देख रहे हो, समझ में आ रहा है कि नहीं, एक एक चीज देखना। अब इसको .py extension के साथ सेव करेंगे तो ये हो गया, तो ये सेव हो गया। तो अब यहां पर रन पे जाओगे और यहां से इसको रन करवाओगे तो सारी चीजें आ रही हैं कि नहीं, जो जो यहाँ पे दी गई थी सब चीजें प्रिंट होकर आ रही हैं कि नहीं? मारुति, होंडा, महिंद्रा, इंडिका सब आ रहा है ना, आ रहा है कि नहीं? देखो ये यहाँ पे देखो ये आ रहा है ना। अब मान लो कि तुमको मारुति को एक्सेस करना है तो कैसे एक्सेस करोगे? मारुति को एक्सेस करने के लिए क्या करना पड़ेगा? तो जब मारुति को एक्सेस करना होगा तो एक तो यहाँ पे वेरिएबल हम बना देते हैं, ठीक है, ए नाम से। तो a is equal to, अब देखो एरे है तो एरे की इंडेक्सिंग कहां से स्टार्ट होती है, 0 से। तो हमने इस पूरे को क्या नाम दिया है, ये देखो यहाँ पे मारुति, ये सब कार का नाम है अलग अलग कंपनीज का, तो यहाँ पे पूरे को क्या नाम दिया है, कार नाम दिया है। तो यहाँ पे लिखोगे कार, ठीक है। एरे की इंडेक्सिंग बाय डिफॉल्ट 0 से स्टार्ट होती है, तो यहां 0 जब लिखोगे तुम, स्क्वायर ब्रैकेट एरे की पहचान होती है, ये स्क्वायर ब्रैकेट है, ये देख रहे हो, इसको स्क्वायर बड़का कोष्टक जो बोलते हो बड़का, तो स्क्वायर ब्रैकेट है, ठीक है। अब ये यहां पे लिख दिए, यहां पर आ जाओ नीचे, अब इसको प्रिंट करवा दो। तो प्रिंट किसको करवाएंगे हम, तो इस बार हम किसको प्रिंट करवाएंगे, ए को प्रिंट करवाएंगे। तो यहां ए लिखेंगे, ए लिख दिए। अब इसको सेव कर लेते हैं, ठीक है। ये देखो ये सेव हो गया, यहां पे रन करवा दो इसको। तो जब रन करवाओगे तो यहाँ पे क्या आ रहा है, A0 में क्या है, मारुति है, तो यहाँ मारुति प्रिंट होकर आ रहा है ना। यही अगर यहाँ पे A1 लिख दोगे तो होंडा प्रिंट होकर आएगा। दूसरे नंबर पे क्या है, दूसरे नंबर पे क्या है, होंडा है, तो होंडा प्रिंट होकर आएगा। देखो अब इसको सेव कर रहे हैं, देखो क्या प्रिंट हुआ है? होंडा प्रिंट हुआ है ना। तो एरे की इंडेक्सिंग 0 से चालू होती है और पहचान क्या होती है एरे की? यही स्क्वायर ब्रैकेट जो दिया है यही एरे का पहचान होता है, ठीक है। यहां पर कर दो 2 तो क्या प्रिंट होगा?
महिंद्रा।
हाँ, क्योंकि 0 से एरे की इंडेक्सिंग स्टार्ट होती है, ठीक है। ये हो गया। अब यहां पे देखो ये महिंद्रा प्रिंट हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत? अगर 4 करोगे, ये देखो फिर इसको रन करवाया तो ये तो महिंद्रा ही प्रिंट करेगा। जैसे यहाँ पे चेंज कर देता हूं, 3 कर देता हूं, ठीक है। 3 कर दूंगा तो क्या प्रिंट होगा? इंडिका प्रिंट होगा। तो यहां पर जाओगे तो ये इसको रन करवा दो तो देखो इंडिका प्रिंट होगा, तो इंडिका प्रिंट हो रहा है ना। अगर 5 कर दोगे तब क्या, 4 कर दोगे तब क्या होगा? ये देखो 4 कर दिया तो कुछ भी नहीं है, कुछ है 4 में? देखो ये इस तरह का एरर आएगा, देख रहे हो, ठीक है ना, क्लियर है ना कैसे इसकी इंडेक्सिंग हुई है पता चल गया। एरे की इंडेक्सिंग Python में कैसे होती है पता चला। तो अगर मान लो इसमें हम कुछ बढ़ा उड़ा दिए, यहां पर देखो बढ़ा रहे हैं, यहां पे क्या करता हूं, यहां पर कुछ और दे देते हैं, लाइक एक्टिवा कर देता हूं, इसमें कार के अलावा भी कुछ नाम डाल देता हूं, चलो ठीक है, एक्टिवा कर दिया, यहां पे कर देता हूं बजाज, तो ये लिख दिया हमने बजाज, ठीक है, इसको बंद कर दिया। अब देखो अब यहां पर 5 हम करेंगे तो अब एरर नहीं आएगा। देखो यहां पे 5 करें तो अब एरर नहीं आएगा, क्या आएगा 5 में? बजाज आएगा, ठीक है। एक्टिवा तो 4 में आएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे फिर अगर इसको यहाँ पे मैं 4 कर देता हूं तो अब एक्टिवा आएगा, देखो, है ना, क्लियर है कैसे आ रहा है? बेस क्लियर होगा तभी आएगा समझ में, ठीक है, ओके।